तो आज का मेरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का दो मोटिव है। एक तो एक गुड न्यूज़ है और दूसरा हम एक उसको कह सकते हैं, एज ए सैड न्यूज़ भी बोल सकते हैं। तो उन दो चीज़ों पे मैं हाईलाइट करना चाहूँगा आज का जो मुद्दा है। सबसे पहले रिसेंटली कल शाम को एज ए मीडिया में हमें जो ऑफिशियली जो ऑर्डर दिखा, हमारा जो लद्दाख के, यूटी लद्दाख के जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में आपका ये हिंदी और इंग्लिश को भी उसमें ऐड किया गया है। तो उससे as a Ladakh Buddhist youth की तरफ से हमें बहुत खुशी हुआ, क्योंकि ये जो डिमांड था, काफ़ी साल पुराना डिमांड था, तो ये आज हुआ है। तो जिन्होंने इसको मंजिल तक पहुंचाया, तो मैं उन सबको आज मैं दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा और उनको वेलकम भी करना चाहूँगा। हमारा जो Ladakh Autonomous Hill Development Council के सीएसी टशी गलसन साहब जी को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने इतना बड़ा इनिशिएट लिया है। और लद्दाख के मेंबर पार्लियामेंट जामयांग त्सेरिंग नामग्याल जी को भी मैं दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ा इतना अचीव वाला काम किया है। और हमारे जो एमएचए के श्री अमित शाह जी हैं, उनको भी मैं दिल से लद्दाख के पूरे यूथ की तरफ से मैं उनको धन्यवाद करना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने बहुत बढ़िया एक रेजोल्यूशन पास करके लद्दाख के लिए लाया। और मैं साथ साथ इसमें एक पहलू और जोड़ना चाहूँगा, जो कुछ चीज़ों से हम जो मुश्किलात से हम निकल रहे हैं। आपका लद्दाख पुलिस का जो है, मैं एडीजीपी साहब से भी एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आपके माध्यम से। तो मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जैसे कि अभी जो उर्दू को साइडलाइन करने के साथ साथ जो अभी जो हमारा जो एफआईआर जहाँ थाने में जो कुछ पेपर वर्क्स वगैरह होता है, तो हमें वहाँ पे भी उर्दू के साथ फेस करना पड़ता है, क्योंकि आपके जो वहाँ क्लर्क होते हैं वो उर्दू में लिखाया जाता है। क्योंकि हमें ये बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि एक ये अपने, क्या कहते हैं, इस पुलिस डिपार्टमेंट का जो एक आपका जो रिटन जो जा रहा है, एक उर्दू में जा रहा है। और मैं साथ साथ जैसे कि अभी यहाँ पे जो हिंदी और इंग्लिश को वहाँ कंपलसरी किया है, तो मैं आपके ये माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि जितने भी पुलिस डिपार्टमेंट है, वहाँ पे भी इस चीज़ को हिंदी और इंग्लिश को भी कंपलसरी किया जाए। क्योंकि आप सबको पता है कि आज के डेट में जितने भी यूथ है, बच्चे हैं, हिंदी इंग्लिश सब जानते हैं, उर्दू थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। हाँ, जिनको मालूम होगा वो आगे उसको फॉलो अप करते होंगे, but as a youth को ज़्यादातर जो मेजोरिटी दिखाई देगा, तो वहाँ पे ये उर्दू जो है वहाँ पे मुश्किल हो रहा है। तो मैं सीएसी साहब और मेंबर पार्लियामेंट और श्री आर के माथुर, अपना जो लद्दाख का जो एलजी साहब हैं, उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा, जो जल्द से जल्द ये जो पुलिस डिपार्टमेंट में जो पेपर वर्क वो जो उर्दू के थ्रू होता है, वहाँ पे भी एक ऑप्शन हिंदी और इंग्लिश में दिया जाए।
तो ये था एक गुड न्यूज़ था। और इसी के साथ साथ मैं आपको कुछ चीज़ें पुराने आज एक महीने पीछे ले जाना चाहूँगा, जैसे कि हमारा एंटी कन्वर्जन लॉ। तो सबसे पहले रिसेंटली लद्दाख में एक गुड न्यूज़ और आया था, हमारा मैडम रिंचन लामो नेशनल माइनॉरिटी मेंबर्स के हिसाब से उनको वहाँ पे अपॉइंट किया। सबसे पहले लद्दाख के यूथ की तरफ से मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, और जिन्होंने उनको वहाँ तक पहुँचाने में जो उनका सहायता किया या उनको जो हेल्प किया है, उन सबको मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और जो ये मैडम रिंचन लामो से मैं वर्बली मैंने बात भी हुआ है, आज मैं उनको एक रिटन में भी मैं एक मेमोरेंडम उनको पेश करना चाहूँगा, जिसमें हमने स्ट्रांगली लिखा हुआ है एंटी कन्वर्जन लॉ जो है हमारे लद्दाख में बहुत बहुत ज़रूरत है। वो क्यों? अब सबको पता है लद्दाख का पॉपुलेशन जो सिर्फ 3 लाख का पॉपुलेशन है। यहाँ पे एक कम्युनिटी को, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बुद्धिस्ट कम्युनिटी हो या जो भी दूसरे रिलीजन्स के हो, मैं ये एंटी कन्वर्जन लॉ इसलिए लाने के लिए मैं बात कर रहा हूँ, इसमें हर जितने भी कम्युनिटी है वो सब सेफ हो जाएगा। तो मैं उनसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आज, क्योंकि वो कर सकते हैं, क्योंकि वो माइनॉरिटी के मेंबर्स वो हैं, तो उनको हम आज ये लेटर देंगे। अब इसके प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उनको हम पेश करेंगे। और ये जो अभी रिसेंटली आपने देखा होगा, क्योंकि मैंने भी सोशल मीडिया पे देखा था, ये एंटी कन्वर्जन लॉ हमने कुछ दिन पहले बात किया था, तो उसको हमने देखा तो कल दो दिन पहले, दो दिन में प्रेस को ये आपका सोशल मीडिया के थ्रू, तो वहाँ पे किसी को मिर्ची लग रहा था। तो हम ये किसी कम्युनिटी के अगेंस्ट नहीं है, ये हम अपने कम्युनिटी को सेव करने के लिए रखा हुआ है, ये हम ना किसी कम्युनिटी के अगेंस्ट भी नहीं है। इसमें हालांकि ऐसे गुड न्यूज़ है, ये उनको भी सपोर्ट करना चाहिए। इसमें हर जो कम्युनिटी है, लद्दाख का पॉपुलेशन जो 3 लाख का पॉपुलेशन है, तो उसमें सब सेफ होगा। तो हम तो यही चाहेंगे वो भी साथ में इसके बारे में बताया जाए, ना कि इसके अगेंस्ट। और मैं आप लोगों के नॉलेज में ये बताना चाहता हूँ, लद्दाख का पॉपुलेशन जैसे मैंने पहले कहा 3 लाख का पॉपुलेशन है और हम एंटी कन्वर्जन लॉ के फेवर में हैं। बट आप लोगों को पता है अभी स्टेट जहाँ तक मुझे लग रहा है 8 या कि 9 स्टेट है वहाँ पे, जहाँ पे करोड़ों में पॉपुलेशन है, वहाँ पे ये इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। रिसेंटली कर्नाटका है, आने वाले दिनों में शायद मेरे ख्याल से यूपी में भी शायद इसका बात चल रहा है। तो इसमें हम कोई गलत नहीं बोल रहे, ना हम किसी रिलीजन्स के अगेंस्ट है, हम अपने लोगों को अपने सेफ्टी को देख रहे हैं, उनको सेफ होने के लिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ मैडम रिंचन लामो जी से और मेंबर पार्लियामेंट से भी इन मुद्दों को भी आगे तक लेके जाए और इन जल्द से जल्द इनके ऊपर भी कुछ ना कुछ एक्शन लाया जाए। तो मैं आज फिर आप लोगों को as a Ladakh Buddhist Association Youth Wing की तरफ से as a short notice पे जितने भी प्रेस क्लब के मेंबर्स हैं या आउटसाइडर कॉरेस्पॉन्डेंट है, दूरदर्शन है, जितने भी लोग आप लोग आए हैं, as a Ladakh Buddhist Youth की तरफ से मैं धन्यवाद करना चाहूँगा। और जो रिसेंटली जो हमारा रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जो आपका हिंदी और इंग्लिश को भी ऐड किया गया है, उसको मैं वंस अगेन मैं अपने पूरे लद्दाख के यूथ की तरफ से मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा। धन्यवाद। जुले।